तो हेलो एवरीवन जी, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my new another video. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि बहुत सारे लोगों को पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा कि आजकल हमारे देश में क्या चल रहा है। एक मुंबई का संगठन है, महाराष्ट्र का, मुंबई सॉरी गलती से बोल दी मैंने, महाराष्ट्र का एक संगठन है जो कि इंडिया से एक चीज़ ख़त्म करना चाहता है। उसने इसके खिलाफ कैसे कैसे मार पूरा प्रोटेस्ट करके एक कानून भी बनवाया, जिस कानून में ऐसा था कि वो जो लोग भी अंधविश्वास फैलाएंगे उनके खिलाफ एफआईआर करके और उन पे कार्रवाई की जाएगी, जो भी है। तो ऐसा बात है कि सात दिनों से बागेश्वर धाम के स्वामी जी जो हैं, शास्त्री जी, वो नागपुर में अपना प्रवचन दे रहे थे। वो नौ दिनों का था तो उन्होंने छोड़ के सात दिनों में ही वो आ गए वहाँ से छोड़ के, क्योंकि उन्हें उनके गुरु जी का जन्मदिन था उस दिन। तो आप लोग एक तरह से ये बात समझ लो आप लोग कि ये लोग देश में से भगवान की पूजा, एक तरह से अंधविश्वास क्या हुआ आदमी का, अंधविश्वास का आदमी एक जैसे डायरेक्टली एम लगाता है कि ये लोग भगवान को मानते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, भगवान में विश्वास करते हैं, यही लोगों का अंधविश्वास है। एक तरह से ये लोग डायरेक्ट, इनका टारगेट है एकदम डायरेक्ट हिंदू। और वो जो संगठन है वो किसी मुसलमान का नहीं है, वो भी संगठन एक हिंदू का है। उसके को फाउंडर भी, फाउंडर को फाउंडर जो भी बोलते हैं वो भी हिंदू है। उसके एक कोई फाउंडर था, को फाउंडर था, गोली मारकर पुणे में भी हत्या भी कर दी गई थी, दो बाइक सवार ने गोली मार दी थी उसको। लेकिन उससे हमें क्या ये है कि वो लोग आखिर क्यों उन्होंने ऐसा बोला, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज किया थाने में जाके। उनका जो संगठन है उसने टारगेट किया है शास्त्री जी को, जो बागेश्वर धाम के गुरु जी हैं, उनको टारगेट किया है, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज किया है। अब जो भी किया है वो लोग जाने अपना, वो समझे क्या किया है उन्होंने और क्यों उनको उनमें विश्वास अभी तक नहीं हुआ। तो ऐसा हुआ कि उनके गुरु जी का जन्मदिन था, जन्मदिन था जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। तो वो वहाँ से दो दिन पहले ही अपना प्रवचन खत्म करके छत्तीसगढ़ आ रहे थे। वो आ रहे थे तो उनके पहले उनको चुनौती दे दी गई थी कि आप हमारे दस बैठेंगे पत्रकार, आप उनके मन की बात जान के आपको दिखा दीजिए, हम लोग तीस हजार रुपये, तीस लाख रुपए आपको देंगे। तो उन्होंने कुछ नहीं बोला। और जब छत्तीसगढ़ ये वहाँ से आ गए नागपुर से, तो और ऊपर से वो लोग प्रेशर देने लगे कि क्यों भाग गए, डर के भाग गए, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया। अरे भैया तम तम कौन हो कि तुमसे कोई डरेगा? मेरे को ऐसा लग रहा है कि एक दिन ऐसा आएगा कि इनके जैसे लोग अपना संगठन बनाएंगे। ये लोग अपना संगठन का नाम ऊपर लेके जाने के लिए ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। जैसे अभी एक सनातन धर्म पे, एक तरह से आप मान लीजिए कि इसने एक सनातन धर्म पे उंगली उठाई, हमारे धर्म पे।
जबकि वो भी एक हिंदू धर्म का आदमी है, वो भी सनातन धर्म का आदमी है, उसने सनातन धर्म पे उंगली उठाई। सीधी सीधी बात ये है। इनका ये है कि अपना संगठन को ऊपर ले जाने के लिए ये लोग कुछ भी कर सकते हैं, कितने भी हद तक ये नीचे गिर सकते हैं। इसी से आप लोग अंदाज़ा लगा लो कि ये लोग कैसे आदमी हैं। और ये सब जो बातें हैं ना, मुंबई से ज़्यादा सुनने को मिलती है, पता नहीं क्यों। मुंबई से ये सब बातें बहुत ही ज़्यादा सुनने को मिलती हैं कि इसने ऐसा कर दिया, उसने ऐसा कर दिया, पता नहीं क्यों। इन्होंने क्या करा, गुरुजी को चैलेंज दिया तो गुरुजी ने भी बोला कि एक काम करो, अपने तीस लाख रुपए अपने पास रखो और आप छत्तीसगढ़ आ जाओ मेरे गढ़ में और मेरे, मेरा जो जहाँ प्रॉपर रोज होता है जहाँ पे मेरा प्रवचन, आप वहाँ आ जाओ। आने की खर्चा, जाने की खर्चा, रहने की खर्चा, जो आप मांगोगे मैं दूँगा अपने पैसों से। और तीस लाख रुपए भी अपने पास रखो और जितने लोगों को लेके आना है उतने लोगों को लेके आओ, मैं हर एक चीज आपके लिए तैयार हूँ। वही बात है जिन पे भगवान का हाथ रहता है यार, वो तो अब जो लोग फर्जी लोग रहेंगे वही तो इधर से उधर भागेंगे। वो फर्जी नहीं है तो वो क्यों भागे? वो तो एकदम क्लियर बोल रहे हैं जितने लोगों को लेके आना है लेके आओ, तो वो लोग लेके भी आए अपने। और जब बताने लगे सबकी बात तो सब लोग चौंक गए। ये सब वीडियोस जो है आप बागेश्वर धाम सरकार करके एक यूट्यूब चैनल है, आप लोग उस पर जाके देख सकते हैं। जो ऐसे ऐसे इस इस प्रकार के संगठन है, वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है जब हिंदुस्तान से हिंदुओं को ख़त्म कर दिया जाएगा, सनातन धर्म को ख़त्म कर दिया जाएगा, वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है। इसलिए आप लोग जब भी खड़े हो इन सब चीज़ों के अपोजिट में खड़े हो, और मैं भी इस चीज़ के फुल अपोजिट में खड़ा हूँ और अपना हिंदू धर्म सबसे ऊपर। मैं किसी भी धर्म की इसमें बुराई नहीं करूँगा और ना किसी को कुछ भी, मैं किसी धर्म को बोलूँगा ही नहीं। मेरा हिंदू धर्म सबसे ऊपर था, है और रहेगा। तो बस आज के लिए इतना ही। होप कि आप लोग जो मैंने बातें बोली वो सब समझ गए होंगे और देख रहे होंगे संगठन को बढ़ाने के लिए क्या-क्या किया जा रहा है हमारे देश में। तो उस संगठन को अब कुछ उपाय तो करना पड़ेगा ना, है? तो बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में और किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।